हेलो एवरीवन, आज है 24 जनवरी और आज इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं NYKAA के बारे में। देखिए, एक सौ सत्ताईस रुपए का शेयर है NYKAA का और काफ़ी बड़ी गिरावट लॉन्च के बाद ये दिखा चुका है। वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि जिस प्राइस पे NYKAA का शेयर ट्रेड कर रहा है वो प्राइस अट्रैक्टिव है भी कि नहीं, और दिग्गज एनालिस्ट इस कंपनी के बारे में क्या कह रहे हैं। वीडियो को शुरू करूं उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे वीडियोस हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो एक सौ सत्ताईस रुपये का शेयर है NYKAA का। आज थोड़ी सी तेज़ी हमें यहाँ पर ज़रूर देखने को मिली है और पिछले एक महीने में अगर हम देखें तो पिछले एक महीने में NYKAA का शेयर ऑलमोस्ट बारह प्रतिशत तक टूट चुका है। एक सौ पचपन रुपये से भी ऊपर था और जब गिरावट बनी तो एक झटके में ये टूटा था, एक सौ चौबीस पर आया, लेकिन आज थोड़ा सा बाउंस बैक इसने ज़रूर दिखाया है। एक दिन की तेज़ी पर भरोसा कर सकते हैं कि नहीं, क्योंकि अगर हम देखें तो पिछले कुछ दिनों से लगातार ये टूट ही रहा है। उसका रीज़न सिंपल है कि भैया स्टार्टअप्स में जिस तरीके से परफॉर्मेंस दिखाई है पिछले कुछ दिनों में वो बिल्कुल भी अच्छी तो नहीं है, और जिस तरीके से हाल फिलहाल में खबरें भी निकल कर आ रही है, जिस तरीके से बड़े-बड़े एनालिस्ट की कमेंट्री भी निकल कर आ रही है, कहीं ना कहीं वो भी इसको तोड़ रही है। और ये बताया भी जा रहा है कि NYKAA का हो सकता है कि दिसंबर क्वार्टर का जो रिजल्ट वो अच्छा आ जाए, क्योंकि, क्योंकि जाहिर सी बात है फेस्टिवल सीजन था, तो कहीं ना कहीं ये एक्सपेक्टेशन यहाँ पर ज़रूर थी कि, अ, अच्छे सेल्स यहाँ पर ज़रूर देखने को मिल जाएंगे, और लेकिन बाद में क्या, तो ये कंसर्न लोगों का यहाँ पर ज़रूर है। इसके अलावा NYKAA में हम देखें तो गिरावट तो है पिछले एक साल में, अगर आप देखोगे तो पिछले एक साल में जब से इसका आईपीओ आया, आप देखिए एक साल के अंदर ये पचपन परसेंट से भी ज़्यादा टूट चुका है। तीन सौ पंद्रह से ये लगातार टूट रहा है। अगर आप ग्राफ देखोगे तो लगातार टूट रहा है। बीच बीच में अगर थोड़ी बहुत तेज़ी बनी भी है तो वापस से उससे ज़्यादा की बड़ी गिरावट देखने को मिल रही है। मतलब कि जो कोई भी यहाँ पर बॉटम फिशिंग करने गया उनकी हालत खराब हुई। ऑल टाइम लो कह लो यहाँ पर कि उसके आसपास ही बैठा हुआ है, एक सौ चौबीस रुपए के आसपास का मतलब कल ही लो बनाया था इसने, और देखो तो अभी भी उसके पास ही है। और बॉटम फिशिंग करना कितना सही रहेगा वो भी हम बात करेंगे यहाँ पर। तो एक बड़ी अपडेट आई है NYKAA को लेकर कि भैया NYKAA ने पी गणेश जो है उनको एज अ सीईओ के, सी एफ ओ के तौर पर अपॉइंट किया है और तीन फरवरी से वो अपना कामकाज जो है वो शुरू भी यहाँ पर कर लेंगे, जो कि चलिए अच्छी बात है कि कुछ नए लोग यहाँ पर आए ज़रूर है। लेकिन जो सबसे बड़ी बात है कि NYKAA जो है ना वो एक सौ बीस रुपये का लेवल टेस्ट कर सकता है। ठीक है, अब यहाँ पर दिग्गज एनालिस्ट इसके बारे में क्या सोचते हैं वो हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहली बात अगर आप देखो तो NYKAA का शेयर जो है वो सत्तावन परसेंट तक टूट चुका है एक साल के अंदर।
और यहाँ पर जैसे ही एक्सपायरी आई थी भैया, लॉक इन पीरियड वाली एक्सपायरी आई, एक झटके में लोगों ने ऑफलोड करना शुरू कर दिया, शेयर बेचना शुरू कर दिया था। कई सारी बल्क डील हमें होती हुई यहाँ पर नजर आई, कई सारी। अगर आप NYKAA का देखो, NYKAA 2 वीक एवरेज वॉल्यूम देखो तो 9 लाख शेयर के आसपास हमें देखने को मिल रहे हैं। और इतना ही नहीं, आप देखो यहाँ पर ऑर्डर्स किस तरीके से लग रहे हैं। अगर there were orders, selling order अगर आप देखो तो two lakh eighty seven thousand six hundred selling order से, जबकि सामने बाइंग ऑर्डर थे two lakh sixty five thousand seven hundred twenty one. तो ये कहीं ना कहीं ओवरसोल्ड वाला काउंटर नजर आ रहा है। इतना ही नहीं, जो हेड ऑफ कैपिटल के आईडीबीआई कैपिटल के जो हेड है ए के प्रभाकरन, उनकी तरफ से कमेंट्री भी है कि don't buy anything new, if you have previously bought then hold it. Simple है कि अगर आपने पहले से NYKAA का शेयर खरीद के रखा है, आप भारी नुकसान में हो तो होल्ड करके रखो, लेकिन फ्रेश एंट्री या एवरेज करने की कोशिश अभी यहाँ पर मत करो, ये उनका कहना है। इसके अलावा एक और है आनंद राठी एनालिस्ट है, उनकी तरफ जो सीनियर मैनेजर है जिगर एस पटेल, उनकी तरफ से स्टेटमेंट आया कि last since last year NYKAA has been making lower higher lower. अगर आप देखो स्ट्रक्चर अगर आप देखोगे तो लगातार नीचे की तरफ जाता हुआ नजर आ रहा है। इनका जो क्रूशियल सपोर्ट जोन है वो 120 125 के आसपास नजर आ रहा है। And fresh buying it's not advice, मतलब फ्रेश बाइंग करने की जरूरत नहीं, भले ही क्रूशियल सपोर्ट है 120 125, लेकिन फिर भी फ्रेश बाइंग मत करना। Let the counter make solid base, उनका यही है कि एटलीस्ट उसको 125 130 पर एक सॉलिड बेस बनाने दो यहाँ पर, सिंपल बात। इसके अलावा टिप्स टू ट्रेड्स के जो है ए आर रामचंद्रन, उनकी तरफ से भी एक कमेंट्री आई है कि NYKAA कंटिन्यू मतलब अभी भी गया है और 123 कुड बी अ ट्रिगर, मतलब 123 से अगर नीचे गया तो 107 रुपए तक के भी लेवल्स आपको देखने को मिल सकते हैं, despite the stock being oversold. हालांकि एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस है यहाँ पर 133 का, तो मतलब उनकी कमेंट्री है कि अगर 123 रुपए पर ये नहीं संभला तो 107 रुपए तक के भी लेवल नजर आ सकते हैं और 133 रुपए तक के रेजिस्टेंस यहाँ पर हमें देखने को मिल रहे हैं। स्टॉक्स में काफी बड़ी गिरावट हमने देखी जरूर है और काफी हद तक ये शेयर टूट भी चुका है। JM Financials also felt the December quarter growth for NYKAA will be led by festival demand. जैसे कि मैंने शुरुआत में ही कहा, जेएम फाइनेंशियल को लगता है कि देखो यार NYKAA में हो सकता है कि दिसंबर क्वार्टर में अच्छा ग्रोथ देखने को मिल जाए, मतलब जो रिजल्ट्स आएंगे उनके आपको लगे कि यार बहुत अच्छे रिजल्ट्स आए, लेकिन वो सिर्फ और सिर्फ है फेस्टिवल डिमांड्स जो थी हॉलीडे सीजन वगैरह में, जिसकी और even penetration in new channels and new initiative जो लिए गए यहाँ पर सुपर स्टोर्स वगैरह, उसकी वजह से थे। हालांकि आईसीआईसीआई सिक्योरिटीज ने अगेन आईसीआईसीआई सिक्योरिटीज ने यहाँ पर पहले जो 175 का टारगेट था NYKAA को लेकर उसको घटाकर 145 का किया है।
और उनका ये कहना है कि new age internet companies have corrected significantly amid intense selling pressure and global headwinds. यहाँ पर उन्होंने 175 से 145 किया है, ठीक है, तो ये मत सोचना कि 145 चलो ये अच्छा टारगेट है, उन्होंने घटाया है टारगेट, ठीक है, तो ये चीज़ भी यहाँ पर ध्यान रखिए। मतलब सबका यही कहना है NYKAA को लेकर कि अगर खरीदारी करिए कुछ का कि खरीदारी करिए बने रहिए, लेकिन एवरेज करने की गलती मत करिएगा यहाँ पर, और ऐड करने की गलती यहाँ पर मत करिएगा। NYKAA देखा जाए तो लार्ज कैप कंपनी है, अभी भी 36,000 करोड़ के आसपास इसका मार्केट कैप है। वॉल्यूम बहुत ज़्यादा हो रहे हैं अभी यहाँ पर, क्योंकि ट्रेंड में आ चुका है, ठीक है। ये लोग अभी भी बॉटम फिशिंग करना चाहते हैं, लोग अभी भी जो फंसे हैं वो बेचना चाहते हैं डर के मारे या किसी भी तरीके से आप मान लो। यहाँ पर 1 करोड़ से भी ज़्यादा के वॉल्यूम्स ऑलरेडी हमें देखने को मिल चुके हैं ऑलरेडी। और कंपनी की मैं बात करूं तो कंपनी का जो प्रॉफिट था सितंबर का वो 4 करोड़ 11 लाख का था और जो रेवेन्यू था वो 1230 करोड़ का था। रेवेन्यू अच्छे थे, ठीक है, क्योंकि पिछले साल इसी क्वार्टर में सिर्फ आठ सौ पैंतालीस, आठ सौ पचासी करोड़ का इनका रेवेन्यू था। लेकिन अगर देखा जाए तो पिछले क्वार्टर में रेवेन्यू था 1145 करोड़ का, जिसके मुकाबले 7% का ग्रोथ जरूर है, लेकिन प्रॉफिट जो पहले 4 करोड़ 55 लाख का था वो घट के 4 करोड़ 11 लाख का हो गया, तो 10% की गिरावट इनके प्रॉफिट में आ गई। तो सिंपल सी बात है, अभी दिसंबर में हो सकता है कि रेवेन्यू में आपको बहुत बड़ा जंप देखने को मिले, प्रॉफिट में भी जंप देखने को मिले, लेकिन याद रखिए वो फेस्टिवल सीजन है। बाद में जब आप मार्च का डेटा देखोगे तो शायद आपको लगे कि यार थोड़ा सा मतलब काफ़ी ज़्यादा गिरावट देखने को मिली है। NYKAA में अगर हम देखने की बात करेंगे तो डे-, तो डेफिनेटली NYKAA का जब आईपीओ लिस्ट हुआ था बहुत ज़्यादा बस था इनका, बड़े हाई पे था। उसके बाद हमने देखा कि किस तरीके से भयंकर गिरावट हमने देखी। According to money control user 33% लोग कह रहे हैं कि बेचो, 67% लोग कह रहे हैं खरीदारी करो। इतना ही नहीं, अगर आप देखोगे इनसाइडर ट्रांजैक्शन समरी अगर आप देखोगे तो डिस्पोजल वाले ही हैं, ठीक। कंपनी के डेजिग्नेटेड पर्सन अठारह हजार सात सौ, पचास हजार, दस हजार डिस्पोजल हुए हैं यहाँ पर। डिविडेंड तो भूल जाओ क्योंकि अभी नई कंपनी है तो उतना ज़्यादा डिविडेंड आप एक्सपेक्ट नहीं कर सकते हो, इवन आप एक्सपेक्ट ही नहीं कर सकते हो। कंपनी की अगर हम बात करने जाए रिजल्ट्स के बारे में तो इनके नतीजे की डेट अभी तक सामने नहीं आई है कि कब इनके दिसंबर क्वार्टर के रिजल्ट्स आएंगे। लेकिन इनका रेवेन्यू अगर आप देखो तो ऑलमोस्ट फ्लैट है, कोई उतना बड़ा जंप नहीं देखने को मिला है पिछले 3 सालों में। लेकिन अब ये बढ़ सकते हैं, सॉरी ये थोड़ा डेटा यहाँ पर गलत है क्योंकि एक्चुअली में रेवेन्यू 180 185 करोड़ कतई नहीं है, उससे ज़्यादा का ही क्वार्टरली 1000 करोड़ से ज़्यादा का ये रेवेन्यू कर रहे हैं यहाँ पर। NYKAA के बारे में अगर हम, हम इनके फाइनेंशियल्स में जाएंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि कंपनी के जो रेवेन्यू है वो यहाँ पर आप देख पाएंगे कि आप देखिए यहाँ पर 2019 में 1116 करोड़ का रेवेन्यू था, फिर 1775 करोड़ रहा, फिर 2450 करोड़ रहा, फिर अभी ती, तीन हज़ार आठ सौ करोड़ रहा। मतलब रेवेन्यू में बहुत बड़ी जंप आ रही है। लेकिन इनकम की अगर जहां तक अगर हम बात करें तो पहले लॉस में रहा ये 2019 और 20 में, लेकिन 21 और 22 में ये प्रॉफिट में आ गया और अच्छे प्रॉफिट में रहा। लेकिन अभी अगर आप देखो 23 में तो प्रॉफिट उतना बड़ा देखने को नहीं मिल रहा है हमें, चार साढ़े चार करोड़ का ही प्रॉफिट है, जो कि मेरे हिसाब से थोड़ा सा कम ज़रूर है। NYKAA यही कहूँगा आपसे कि अभी भी अगर आप इनका पी रेशियो देखोगे तो काफ़ी हाई पी पे ट्रेड करता हुआ ये आपको नजर आएगा, लेकिन फिर भी 80% एनालिस्ट कह रहे हैं खरीदारी करो। शेयर होल्डिंग पैटर्न को लेकर अगर हम देखेंगे NYKAA में तो शेयर होल्डिंग में 52.34% प्रमोटर के पास है, 4.06 म्यूचुअल फंड्स, और बहुत बड़ा गेम यहीं पर हुआ है। देखो अगर मैं कंपेयर करूं इसको नवंबर से दिसंबर में तो म्यूचुअल फंड की पहले 2.16% की होल्डिंग थी, अब वो बढ़ के 4.06 पे आ गई। इतना ही नहीं, डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशन की 0.77% की होल्डिंग बढ़ के हो गई 2.29। इतना ही नहीं, एफआईएल्स की 6.16% की होल्डिंग बढ़ के हो गई 11.06। मतलब बहुत बड़ी क्वांटिटी म्यूचुअल फंड, डोमेस्टिक और एफआईएल्स ने खरीदी है, बहुत बड़ी क्वांटिटी खरीदी गई है इन सब की तरफ से। तो ये एक क्वेश्चन यहाँ पर जरूर होता है कि यार ये लोग इतना ज़्यादा खरीदारी क्यों कर रहे हैं। तो अगेन मैं कहें तो हो सकता है कि, कि, कि म्यूचुअल फंड्स बॉटम फिश कर रहे, मतलब बॉटम फिशिंग कर रहे हो शॉर्ट टर्म के लिए, लॉन्ग टर्म के लिए। लेकिन मैं यही कहूँगा आपसे कि एज अ रिटेल इन्वेस्टर्स जब भी लगे कि यार बहुत ज़्यादा कोई शेयर टूट रहा है या फिर बहुत बड़े करेक्शंस हमें यहाँ पर देखने को मिल रहे हैं तो थोड़ा सा सावधान जरूर रहिएगा यहाँ पर। और NYKAA देखो, मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि कंपनी ख़राब है, लेकिन जिस जिस प्राइस पे इसकी लिस्टिंग हुई थी वो प्राइस सही नहीं था, बहुत हाई वैल्यूएशन के ऊपर इसको लिस्ट करवाया गया था। अभी मैं मानता हूँ कि NYKAA का शेयर अगर आपको मिलता है सौ रुपये के आसपास तो शायद मैं मानता हूँ कि मौके बन सकते हैं वहाँ पर। भले ही लोग कहेंगे कि अगर नीचे गया तो और नीचे जाएगा, लेकिन मैं मानता हूँ कि अगर नीचे गया तो खरीदारी के मौके बनते हैं, ठीक है। तो यही कहूँगा आपसे कि अभी जिस प्राइस पर ट्रेड कर वो प्राइस मुझे उतना अट्रैक्टिव नहीं लग रहा है, लेकिन अगर ये और फर्दर करेक्ट होता है तो तब नीचे के लेवल पर बॉटम फिशिंग के मौके बनेंगे यहाँ पर। बाकी मर्जी आपकी है। वीडियो को यहीं पे एंड करूंगा। पसंद आए हो तो लाइक करो, शेयर करो चैनल। अगर पहली बार आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। और NYKAA के बारे में आप क्या सोचते हैं वो भी आप मुझे कमेंट में लिखकर बता सकते हैं। Thank you.